Hi guys, this is Babeeta and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस चीज़ को लेकर रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि आपको लेकर लोगों की सोच में क्या बदलाव आया है, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। तो लोगों की सोच में आपको लेकर क्या बदलाव आया है ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। और अगर आप personal reading चाहते हैं तो WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप मुझे मैसेज कर सकते हैं personal reading के लिए। तो लोगों की सोच में आपको लेकर क्या बदलाव आया है ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। लोगों की सोच में क्या बदलाया है, बदलाव आया है आपको लेकर, लोगों की सोच में क्या बदलाव आया है आपको लेकर। तो बॉटम ऑफ द डेक जो आया है वो आया है पेज ऑफ कप्स। तो यहाँ पर जो पहला कार्ड आया है वो आया है डेविल का, दूसरा card two of swords, justice, page of pentacles, hermit, ace of wands. कुछ कार्ड्स और लेंगे हम, फाइव ऑफ सोर्ड्स, फूल। तो लोगों की सोच में क्या बदलाव आया है आपको लेकर, तो लोगों की सोच में आपको लेकर क्या बदलाव आया है। Dark thoughts, Angels of four direction, joyous one, your higher self. Bottom of the deck आया है द वास्ट यूनिवर्स। तो लोगों की जो सोच है उसमें क्या बदलाव आया है आपको लेकर, ये हम देखेंगे। तो यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले आपकी राशि की। तो आपकी राशि वृश्चिक हो सकती है, आपकी राशि मकर हो सकती है, आपकी राशि यहाँ पर तुला हो सकती है और कन्या हो सकती है। ये जो साइन है बहुत स्ट्रांग है। साथ साथ जो एयर एलिमेंट है बहुत आया है। आपकी राशि मिथुन हो सकती है, तुला हो सकती है, कुंभ हो सकती है, कन्या हो सकती है, मकर हो सकती है और वृश्चिक हो सकती है। ये जो साइन है बहुत स्ट्रॉन्ग साइन आपकी रीडिंग में दिखाई दे रहे हैं। साथ साथ आपकी डेट ऑफ बर्थ का मंथ फरवरी हो सकता है, आपकी डेट ऑफ बर्थ का मंथ नवंबर हो सकता है, मई हो सकता है, जुलाई हो सकता है, जनवरी हो सकता है या सितंबर हो सकता है। ये आपकी डेट ऑफ बर्थ के मंथ हो सकते हैं। आपकी डेट ऑफ बर्थ किसी भी मंथ की 2, 11, 20, 29 हो सकती है। आपकी डेट ऑफ बर्थ किसी भी मंथ की 5, 14, 23 हो सकती है। आपकी डेट ऑफ बर्थ किसी भी मंथ की 7, 16, 25 हो सकती है। आपकी डेट ऑफ बर्थ किसी भी मंथ की 9, 18, 27 हो सकती है। आपकी डेट ऑफ बर्थ किसी भी मंथ की 1, 10, 19 और 28 हो सकती है। और ये जो मैंने साइन आपको बताए हैं ये आपका राइजिंग साइन हो सकता है, या आपका मून साइन हो सकता है, या आपका सन साइन हो सकता है। तो लोगों की सोच में आपको लेकर क्या बदलाव आया है, यहाँ पर आप जो हो, यहाँ पर आपकी जो एनर्जी मुझे ऐसी दिखाई दे रही है कि आप की इच्छाएँ बहुत हैं, आपकी विशेष बहुत है, आप बहुत एम्बिशियस हो, आप बहुत, आपके जो एम्बिशंस है वो बहुत मटेरियलिस्टिक है। मीन्स आप जीवन में बहुत कुछ करना चाहते हो, आप जीवन में बहुत कुछ मटेरियलिस्टिक आगे बढ़ना चाहते हो। मीन्स आप अपनी लाइफ में एक स्टेबिलिटी चाहते हो। अब वो स्टेबिलिटी पैसे को लेकर हो सकती है, आपका स्टेटस को लेकर हो सकती है, आपके करियर को लेकर हो सकती है। तो पहले से अब लोगों की सोच में ये बदलाव आया हो सकता है पहले आप बहुत चीज़ों को कंट्रोल करने की कोशिश करते हो, आप लोगों को कंट्रोल करने की कोशिश करते हो, साथ-साथ परिस्थितियों को कंट्रोल करने की कोशिश करते हो, है ना। बहुत हो सकता है डोमिनेटिंग हो आप, मीन्स आप इस तरह से हो सकते हैं पहले पहले आप हो सकते बहुत डोमिनेटिंग, बहुत हो सकता है नेगेटिव हो सकते हो, बहुत जल्दी परेशान हो जाना, बहुत जल्दी इरिटेट हो जाना, बट अब जो आपकी एनर्जी है, जो सोच है, लोगों, लोगों की जो सोच है आपके प्रति, उसमें बहुत बदलाव आया है। मीन्स आप जो हो अब जीवन में प्रेजेंट में जीते हो, ना आप पास्ट में जाते हो, ना आप फ्यूचर को देखते हो। मीन्स आप जो भी सोचते हो आप प्रेजेंट में रहकर सोचते हो। साथ-साथ आप जो है, अ, यूनिवर्स पे ट्रस्ट करते हो। आप पहले जो है आप चीज़ों को कंट्रोल करते थे, अब आप सरेंडर कर देते हो डिवाइन पर कि जो भगवान की इच्छा होगी वही होगा। पहले आप चीज़ों को पाने की कोशिश करते हो और चीज़ें आपके, अ, उसमें होती ना हो, हक में नहीं होती हो, तो आप बहुत परेशान हो जाते हो, बहुत नेगेटिव हो जाते हो, बहुत इरिटेट हो जाते हो। इस तरह की एनर्जी या ये कह सकते हैं बहुत एडिक्टेड, एडिक्शन आपको पास्ट में किसी चीज़ का रहा हो, तो अब जो सोच है लोगों की आपके प्रति बहुत चेंजेस आए हैं और लोगों की सोच बदली है, क्योंकि जब आप बदलोगे तो सोच तो ऑटोमेटिकली लोगों की बदल जाएगी, क्योंकि आपका व्यवहार आपकी सोच को बतलाता है, आपके थॉट्स को बतलाता है, आपके थॉट प्रोसेस को बतलाता है, है ना, आपके एटीट्यूड को बतलाता है कि आप किस तरह के इंसान हो। साथ-साथ पहले आप डिसीजन नहीं ले पाते थे, पहले आप चीज़ों को डिसाइड नहीं कर पाते थे, बट लोगों की सोच में अब आप जो है अच्छे से चीज़ों को बैलेंस कर पाते हो। साथ-साथ आप किसी भी चीज़ का निर्णय अब ले सकते हो। आपकी जो सोच है आप इस तरह की बन गई है कि आप किसी भी चीज़ को बहुत अच्छे से डिसाइड कर सकते हो, है ना। तो लोगों की इस बात को लेकर भी आपकी जो सोच है वो बदल गई, आप बहुत बैलेंस्ड हो गया हो लोगों की नज़रों में, लोगों की सोच में। साथ-साथ आप पहले और अब में बहुत फ़र्क आया है आपके अंदर। आप पहले चीज़ों को, अ, मीन्स अगर आपको चीज़ें हासिल नहीं हो पाती हो, अगर आपको कोई चीज़ मिल नहीं पाती हो या आपका काम पूरा नहीं हो पाता हो तो आप बहुत लो फील करते थे, बट अब आप जो है आप जीवन को ईश्वर के हाथों में सौंप कर आप किसी भी बात की चिंता नहीं करते और आप जीवन में ज़्यादा से ज़्यादा एंजॉय करने की कोशिश करते हो। आप जीवन में एक एक पल को, एक एक मोमेंट को जीना पसंद करते हो। साथ साथ यहाँ पर ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आप हो सकता है लोगों से या ये कह सकते हो कि आप अपने इमोशंस, अपने थॉट्स को छुपाते हो। आप अपने जो आपका जो थॉट प्रोसेस है उसको आप छुपा के चलते हो। मीन्स आप अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर पाते। आप पहले आप लोगों को अपनी बातों को एक्सप्रेस ना कर पाते हो, आप लोगों से अच्छे से इंटरेक्ट नहीं हो पाते हो, है ना। बट अब जो हो आप बहुत अच्छे से लोगों से इंटरेक्ट हो पाते हो, अपनी चीज़ों को अच्छे से एक्सप्रेस कर पाते हो। साथ साथ आप बहुत ये कह सकते हैं बहुत एनर्जेटिक हो गए हो। लोगों की सोच में आप बहुत एनर्जेटिक हो गए, आप बहुत अप टू डेट हो, आप बहुत एंथुसियास्टिक हो। मीन्स आपके अंदर एक पैशन आ गया है आप जीवन को लेकर। साथ साथ आपकी जो लाइफ है उसमें एक मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आया है, एक मेजर बदलाव आया है। यहाँ पर आपके अंदर मैच्योरिटी आई है, आपके अंदर आपकी एक सोच में बहुत बड़ा बदलाव आया है, बहुत मेजर चेंजेस आपकी सोच में आए हैं। क्योंकि अब जो है आप अपने हायर सेल्फ से कनेक्ट हो गए हो। आप जो है, आपकी जो एनर्जी है वो बैलेंस हो गई है। आपने अपनी एनर्जी में, अपने चक्रास में बैलेंस किया है। मीन्स आपने अपने थॉट प्रोसेस को चेंज किया है। आपका जो थॉट प्रोसेस है वो बहुत पॉजिटिव हो गया है। इस कारण से आप जो है, जब हम पॉजिटिव होते हैं तो हम चीज़ों, पॉजिटिव चीज़ों को ही अट्रैक्ट करते हैं। तो हम जब पॉजिटिव होते हैं तो हम अपने हायर सेल्फ से, हम अपने इष्ट देव से, हम अपने ये कह सकते हैं अपने हायर सेल्फ से जल्दी कनेक्ट हो पाते हैं। तो आप अब जो है अपने हायर सेल्फ से कनेक्ट हो गए हो। आपके अंदर अब वो क्षमता है कि आप अपनी चीज़ों को manifest कर सको, आप अपने जो चीज़ जीवन में चाहो उसको पा सको। यहाँ पर आपके आसपास आपके साथ एंजल्स हैं, आपके साथ ईश्वरीय शक्तियाँ हैं, आपके साथ दिव्य शक्तियाँ हैं। साथ साथ पहले आपके जो थॉट्स थे वो बहुत नेगेटिव थे। पहले जो आपके सोचने का जो तरीका था वो बहुत नेगेटिव था। आप बहुत जल्दी नेगेटिव हो जाते थे, आप बहुत जल्दी मीन्स ये कह सकते हैं आप बहुत जल्दी डिप्रेस हो जाते थे, बहुत स्ट्रेस में आ जाते थे। हो सकता है आप इस तरह का भी बोलते हो। कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि आप लोगों से बोलते हो कि मेरी तो किस्मत ही ख़राब है, मेरी तो किस्मत काम ही नहीं करती, इस तरह का बोलते हो। बट आप आपकी सोच में बहुत एक बड़ा, एक मेजर बदलाव आया है। मीन्स आपकी जो थॉट है वो बहुत पॉजिटिव हो गई है। अब आपकी पहले जैसी सोच नहीं रही है। तो यहाँ पर आपकी, आपके बारे में लोगों की सोच में ये बदलाव आया है।
और भी हम कार्ड्स लेंगे, यहाँ पर कुछ कार्ड्स हम और लेंगे, आपकी सोच में क्या बदलाव आया है, या ये कह सकते हैं कि सॉरी आपकी नहीं, लोगों की सोच में क्या बदलाव आया है। Imagine, chop wood, milk and honey, clean it up, come to the edge, peace and treasure island. And bottom of the deck आया है बिल्डिंग ब्लॉक्स। तो यहाँ पर जो बॉटम ऑफ द डेक आया है वो आया है बिल्डिंग ब्लॉक्स। मीन्स आपने अपनी फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग किया है, आपने अपने आप को एक आपने अपना जो बेस है उसको आपने मजबूत बनाया है। वो कैसे? अपनी सोच के द्वारा, अपने कामों के द्वारा, अपने करियर के द्वारा, अपने पॉजिटिव आउटलुक के द्वारा। आपकी जो सोच है वो बहुत पॉजिटिव हो गई है। मीन्स आप बहुत पॉजिटिव सोचने लगे हैं, आप चीज़ों को manifest करते हैं, आप अपनी पॉजिटिव चीज़ों के द्वारा, या ये कह सकते हैं आप अपनी पॉजिटिव सोच के द्वारा जो भी आप जीवन में चाहते हैं उसको manifest कर पाते हैं, चाहे वो रिलेशनशिप हो, एबंडेंस हो, करियर हो या और कोई चीज़ हो। आपने अपने जीवन में अपनी पॉजिटिव सोच के द्वारा छोटे-छोटे स्टेप्स लेना स्टार्ट किए हैं और वो छोटे-छोटे स्टेप्स जो हैं एक बड़ी अचीवमेंट आपके लिए लेकर आए हैं। मीन्स आपने छोटे-छोटे प्रयासों से बहुत कुछ बड़ा हासिल किया है। तो आपकी जो आपके जो अंदर है वो इस तरह का बदलाव आया है, तो लोग आपके बारे में इस तरह की सोच अब रखने लगे हैं। दूसरा जो कार्ड आया है वो आया है मिल्क एंड हनी। और आपने अपनी इन सोच से, मीन्स आपके पॉजिटिव सोच के द्वारा, आपके पॉजिटिव आउटलुक के द्वारा और छोटे-छोटे प्रयासों के द्वारा आपने जीवन में हर तरह की एबंडेंस को अट्रैक्ट किया है और हासिल किया, आपने जीवन में बहुत कुछ अचीव किया है। तो ये भी सोच आपके प्रति लोगों की बदली है। दूसरा जो कार्ड आया है ट्रेजर आइलैंड का, साथ साथ आपने अपनी लाइफ में एक पीस, आप अपनी लाइफ में एक शांति लेकर आए हैं, आप अपनी लाइफ में एक पीस, एक सुकून, एक कामनेस लेकर आए हैं। तो ये भी जो बदलाव है ये आपके जीवन में आया है।
और जो कुछ भी आपने अपने जीवन में हासिल किया है, चाहे वो पैसा हो, चाहे वो फाइनेंस हो, चाहे वो करियर हो, चाहे वो रिलेशनशिप हो, वो अपने सिर्फ पॉजिटिव आउटलुक के द्वारा आपने बहुत कुछ जीवन में manifest किया है। और दूसरा जो यहाँ पर कार्ड आया है, क्लीन इट अप और कम टू द एज, तो यहाँ पर ये कार्ड्स आपको यही बता रहे हैं कि तो आपने अपने जीवन से नेगेटिविटी को दूर किया है, आपने अपने जीवन से ये, ये कह सकते हैं आपने अपने नेगेटिव थॉट्स को डीक्लटर किया है, जिसके का, कारण जो है आपने, आपने अपने फियर्स पे काम किया है, आपने जो है अपने डर को भगाया, मीन्स अपने जो आपके अंदर एक फियर्स थे कि काम नहीं होगा, अगर मैं करूँगा काम नहीं होगा, मैं ऐसा करूँगा तो नहीं होगा, मीन्स जो आपके फियर्स थे उन पर आपने जीत हासिल की है। साथ साथ आपने अपने जीवन से नेगेटिविटी को हटाया है और आपने एक जीवन में एक रिस्क ली है। और जब हम रिस्क लेते हैं, जब हमारा इस तरह, तरह से स्वभाव बनता है, जब हम रिस्क लेना स्टार्ट करते हैं और with positive outlook, with, with positive mindset, तो जीवन में बहुत कुछ हम अचीव कर पाते हैं। तो आपने बहुत कुछ जीवन में अपने सोच के द्वारा चेंजेस किए हैं अपनी लाइफ में। तो ये जो सोच है लोगों में आपके प्रति जो है वो बदली है। तो ये थी रीडिंग। आई होप ये रीडिंग आपको पसंद आई हो, और पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और इसी तरह से आप बने रहे, बने रहें, आप इसी, इसी तरह से अपने पॉजिटिव माइंडसेट के साथ जीवन में आगे बढ़ते रहें। सफलता अवश्य ही आपके हर कदम पर आपका अ, साथ देगी, आपके कदम चूमेगी। तो ये थी रीडिंग। आई होप ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।